हेलो व्यूअर्स, मेरे सिंपल फ़ूड चैनल में आपको स्वागत है। आज हम सिंपल फूड्स में ढाबा स्टाइल आलू मटर की सब्ज़ी आसानी से घर पे कैसे बनाते हैं देखेंगे। रेसिपी देखने के बाद आपको रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, कैसी लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सके। ढाबा स्टाइल आलू मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है देखेंगे। यहाँ पे मैं एक कप फ्रेश मटर ले ली हूँ। तीन मीडियम साइज़ उबले हुए आलू आलू को उबाल के छिलका निकाल लीजिए। दो मीडियम साइज़ बारीक कटी हुई प्याज, दो मीडियम साइज़ कटे हुए टमाटर टमाटर को इसी तरह थोड़ा मोटा मोटा ही काट लीजिए। तीन से चार लहसुन के कली, तीन से चार ये छोटे अदरक के टुकड़े, तीन से चार हरी मिर्च, तीखे के हिसाब से हरी मिर्ची कम ज़्यादा कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर ले ली हूँ। तीखे के हिसाब से लाल मिर्ची को भी एडजस्ट कर लीजिए। एक टीस्पून धनिया powder, one by fourth teaspoon हल्दी powder, one by fourth teaspoon गरम मसाला, थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता, एक टेबलस्पून बेसन, ये रोस्ट किया हुआ बेसन, थोड़ा बेसन को लेके हल्का सा रोस्ट कर लीजिए। हाफ़ टी स्पून कसूरी मेथी, ये ऑप्शनली है, आप नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक, दो table spoon oil, half tea spoon ज़ीरा। अब प्रोसेस देखेंगे। फर्स्ट एक मिक्सिंग जार ले लेके कटे हुए टमाटर, अदरक लहसुन, हरी मिर्च को ऐड कर लेंगे। यहाँ पे मैं अदरक लहसुन ले रही हूँ, आप चाहे तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हैं, आपके पास अदरक लहसुन अवेलेबल नहीं है तो। इसमें एक हरी मिर्च एक डाल दूँगी मैं। मैं तीखा थोड़ा कम ही बना रही हूँ, इसलिए मैं हरी मिर्च इसमें ग्राइंड नहीं कर रही हूँ। आप तीखा ज़्यादा पसंद करेंगे तो पूरे हरी मिर्च डाल के ग्राइंड कर लीजिए। अब एक ग्राइंड कर लेंगे। देखो ये अच्छा सा ग्राइंड हो गया है। अब अगला प्रोसेस देखेंगे। एक पैन लेके गैस को ऑन करके पैन गर्म होने के बाद इसमें दो टेबलस्पून जितना ऑयल डाल देंगे। ऑयल को अच्छा सा गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद इसमें ज़ीरा और प्याज को डाल लीजिए। मैं ज़ीरा डाली थी, एक क्लिप मिस हो गया है, सॉरी फ्रेंड्स। मीडियम या हाई फ्लेम पे रख के लगातार चलाते हुए ये प्याज को अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। अब अच्छा सा फ्राई हो गया है ये। अब इसमें ऐड कर देंगे मसाले, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी और भुना हुआ ये बेसन को ऐड करके एक आधा मिनट तक फ्राई कर लेंगे, कच्ची स्मेल जाने तक।
अभी फ्राई करने के बाद अब इसमें ऐड कर देंगे जो हम ग्राइंड करके रखे हुए टमाटर, अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची को ऐड कर लेंगे ये पेस्ट को। अब ये लगातार चलाते हुए फ्राई कर लेंगे, अच्छा सा चलाते हुए अच्छा सा फ्राई कर लेंगे। इसमें हम अदरक लहसुन को ऐड करके पेस्ट करे हुए हैं, इसलिए हम चलाते हुए अच्छा सा भूनना है ये मसाले को। ये मसाला पूरा ऑयल से अलग होने तक फ्राई कर लेंगे, तब तक टमाटर भी अच्छा सा पक जाएगा। मीडियम या हाई फ्लेम पे रख के चलाते हुए फ्राई कर लीजिए। देखो अब देख सकते हैं ये मसाले से ऑयल अलग हो गया है। आप अदरक लहसुन पेस्ट का यूज़ करेंगे तो प्याज को गोल्डन ब्राउन कलर करने के बाद ऐड करके फ्राई कर लीजिए। अब इसमें ऐड कर देंगे फ्रेश मटर। एक एक से डेढ़ मिनट तक फ्राई कर लूँगी ये मटर को मैं। अब नहीं चाहे तो डायरेक्ट पानी डाल के भी पका सकते हैं। ये थोड़ा फ्राई करने से अच्छे से रहेंगे। अब इसमें ऐड कर दूँगी मैं स्वाद अनुसार नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अच्छा सा मिक्स कर देंगे। अब पानी ऐड कर लेंगे, एक से डेढ़ कप जितना पानी डाल लेंगे। अच्छा सा मिक्स कर देंगे। मिक्स करके मटर को अच्छा सा पकने तक ढक के मीडियम या हाई फ्लेम पे रख के पका लेंगे मटर को पकने तक। छः से आठ मिनट लग जाएँगे मटर पकने तक। बीच में एक बार ढक्कन निकाल के मिक्स करके दोबारा से पकाएँगे। बार मिक्स कर दी हूँ और ऐड कर लेंगे हरी मिर्च। मैं यहाँ पे इस स्टेज पे हरी मिर्ची डाल रही हूँ। फर्स्ट ही डालेंगे तो हरी मिर्च पूरा पक के मिल जाएगी, इसलिए मैं अब डाल रही हूँ। आप तीखा ज़्यादा पसंद करेंगे तो हरी मिर्च को पीसेस करके भी डाल सकते हैं। मैं इसमें ज़्यादा तीखा नहीं डाल रही हूँ। अब ढक के दोबारा से पकाएँगे। चेक कर लेंगे ये मटर पका हुआ या नहीं। ये मटर तो अच्छा सा पक गया है। आपका मटर नहीं पका हो तो और थोड़ी देर मटर को पका लीजिए। अब ऐड कर लेंगे गरम मसाला और आलू। आलू को हाथ से मैश करके डाल लीजिए इसी तरह, देखो तोड़ के। और चाहे तो पीसेस के जैसा बना के भी डाल सकते हैं, इससे टेस्ट अच्छा लगेगा। इसी तरह डालने से थोड़े छोटे पीस और बड़े पीस रहेंगे। वे डालने के बाद अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी अपने हिसाब से रख सकते हैं और थिक चाहे तो और थोड़ी देर पका लीजिए, ना थोड़ी पतली चाहे तो और थोड़ा पानी डाल लीजिए। एक बार चख के देख लेंगे, मुझे नमक कम लग रहा है इसलिए मैं थोड़ा नमक डाल रही हूँ। अब चख के कम होगा तो डाल लीजिए, परफेक्ट होगा तो ज़रूरत नहीं। अब ढक के एक मिनट तक पका लेंगे बस।
अब इसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को मसल के डाल देंगे हाथ में। ये ऑप्शनली है, आप नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। डालने से इसका फ्लेवर और बढ़िया रहेगा। अब ऐड कर देंगे कटी हुई धनिया पत्ता। धनिया पत्ता को डाल के अच्छा सा मिक्स कर देंगे। धनिया पत्ता डालने के बाद और एक आधा मिनट तक पका लेंगे, बस ज़्यादा नहीं। एक कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर ले सकते हैं, गाढ़ी या पतली। बनके तैयार हो गई है आलू मटर की सब्ज़ी ढाबा स्टाइल। अब गैस को ऑफ कर दूंगी। अब एक सर्विंग बाउल ये कढ़ाई में निकाल दूंगी मैं। ये बनके तैयार हो गई है ढाबा स्टाइल आलू मटर की सब्ज़ी। ये आलू मटर की सब्ज़ी को आप पराठा, नान, चपाती, चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। कैसे लगी फ्रेंड्स फिर आज की रेसिपी? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो लाइक करिए, शेयर करिए। कैसी लगी कि मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.